नौन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स अपनी हे करनी का फल है नेकियां रुस्वाईयां आपके पीछे चलेंगी आपकी परचाईयां केंवाईयां केंवाई अिमारा चुक पीछेन्ग करेंवेरे च्ञाईयां कर दो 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 तुमोरीं पहिंain, पुल आमिझू दो आ हुआ ए टुमि lazy में पहुंएंग,ुमारीं ऐसे वार दिस्तुरणी प्रणपनोंुटति फोका माद दुर्गा के चर्णों में ये जो समाधी है, अमबा की है अमबा अनंत पुर्गाओं की एक महान आत्मा थी, जिसने इंसानियत, सच्चाई और न्याय की खातर अपना जीवन बलेदान कर दिया आज के दिन अनंत पुर्गाओं के लोग, जिसका नाम अब अमबा पुरी है, अमबा की समाधी पर अपनी शद्धा और प्यार के भूल चहाने आते हैं आते हैं टादि, टादि, प्रेसा देना, कितने थेर हो गई पहले मा दुर्गा को प्रणम कर पुझे क्या आता ना सवेरे सवेरे शिराज दीते सदा सुहागन रहो तू तू तो नहाओ तू तो फ़लो राजा आया मुझे आया मुझे आया मुझे वुझे जिता? जै हो, जै हो माम बाँ, आखिर परसाथ के बखत आही गया, आज बड़ा खुश है रहे तू भीकू, आरे खुशी का बतिया है मा, इदेखो, ये साल खेत में टमाटर गदराय के हुए है, ऐ गीता, कचे कचे टमाटर बीन डाल, बापू, हमका घरमा बहुत काम पड़ा है, तुम्हारे लाड़ प्यार ने, इस चोगड़ा का दिमाद ख़राब कर दिया है, हमारी तो एको बतिया नहीं सुझा, आ रही हूं काली, आ रही हूं, तुझी भूली नहीं तादी, तादी, सुझा चाचे का प्रसाथ देना, पर तेरा निखटू चाचा है, कहां? तादी, सार्जो बही जा हो अधर, आ रही है, कहा हो अधर्य को आध रहा है। हाँ हाँ, खुर्बान जाँ, सठ्वकार जीते रहो, खुदा की कसम क्या जीते जैसे फूरते पाई है, हाँ अब इस चीते के स्वागे केंडे इस शेर की आदी भूच को काटी अब तुम मखाले में तु उतरते नहीं लाओ तुमारी दूसरी तरफ के भी मूड दूओ अरे क्या लोंडियों की तरह वार कर रहे हो चारो तरफ से हमला करो दुश्मनों की तरह अरे ओ लकड़ी पहलवान चारो तरफ से दुश्मनों की तरह हमला हो गया तो यहीं बेठेर हो जाएगा लाठी के दम पे बड़ा एंट सा फिरे है बदन में तो जरा भी दम नहीं मेरे बदन में कितना दम है वो तुम्हें तुझे वक्त आने पर बता दूँगा अवी तु चुपचाप यहां से चूमंतर हो जाएगा क्यों हो जाओ चूमंतर यहां पर क्या तरह अकेले का राज है लट लेके अपने प्यादों के साथ दिन धर खेलता ही रहता है और अप पर मठे के लिए बैठा होगा अरे अगर मठे के लिए करके क्या दिटा होगा तो होगा एक है अग लगे तेरे मुझे तुझे हैजा हो जाए क्यों हुआ अरे आदाम खोर तूने मेरी लॉॉंडिया की हंडिया क्यों थोढ़ी शुकर कर मुनी मैंने तेरी लॉॉंडिया की सिर्फ हंडिया इह फोरी ए पूछ इससे, पूछ पूछ इसका दिन दहाले जखाले में क्या काम है, यहां क्यू हूआई, मैं कैसे नहीं होते देने क्या था, खिलंदड़ी, हमेशा मर्दों के उटक-पटक में रखल दे ते रहती है, अले यह सुसरी भी तो बिना तेरे मुझ लगे बार नहीं आती, यह हंडिया भी फोड़ दी, मैं क्या करूँ, ना मुना, ना मुना, अरे तुने तो मेरी रातों की नीन हराम कर रखिये, गचकरन, हमेशा मा, अमबा के लिहाज के मारे में दम भर जाता हूँ, वनना तेरी काली कर्टूतों का तो एक मिनिट मैं गला घुड़ दू मैं, गमी द क्या आ क्यां झुबबब यhou तरह लागों पूर पहुत है कि अहां आए दक पाय लागों पर जीते रहा जीते रहा हम तो ने तुम्हारी साल गरे की बदाइदें आये जीजाजी बेटे कि साल के रहें मुबारखर to संबने आप को भी कि राजी जेह हो मा जेह हो आज भी हर साल की तरह हम जमाई राजा की साल की रहें अपने हवेली पर पड़ी धुम्धाम से मना रहे हैं हमें बड़ी खुशी होगी अगर आप भी इस जशन में शामिल होकर बहुत खुशी होगी खुश रहो खुश रहो नहीं जे पिता जी तभा बेटी तुम हमेशा भूल जाती हूं बेटी का बाप बेटी के घर का पानी तक नहीं पीता तब ही तो बले मालिक हम आप ही किखल से सर्बत दन्वा कर लाए हैं कहो गुरू आनंद में तो हो आनंद तो आज शाम को आएगा सर्जी उस्तार क्यों क्यों और जीजा जी की सालगिरा की खुशी में आज हमने बनारस से खास तोर पे मुन्नी बाई को बलवाया है गुन्नी बाई बनारस वाली सची च्छ जार इस बाकी नटनिया को देखने और सुनने के लिए में बरसों से तरस रहा हूँ गुन्नी बाई गुन्नी बाई मेरा प्यार करने का तो है इरादा मगर करूँगी मैं तुमसे ये वारा सुन मेरे शहजादी सब की हो गई शादी मैं रह गया कमारा मैं रह गया कमारा तुम मेरे शहजादी सब की हो गई शादी मैं रह गया कमारा तिरवा देन मारा करते कल परसो करते कल परसो परसो और तरसो चालम तोल में तेरी पीत गए बरसो हस्ता है कहर सारा हस्ता है कहर सारा मैं रह गया कमारा क्यों तेरे वादेन मारा सुन मेरे शहजादी सब की हो गई शादी यार मेरे सारे है शकरे प्यारे हाथ में पकड़के दिल मैंने दिन गुदारे मुश्किल है अब गुदारा मुश्किल है अब गुदारा मैं रह गया कमारा तेरे वादेन मारा सुन मेरे शहजादी सब की हो गई शादी अब गुदारा वादेन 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 सुनो हरे जाए, सुनो हरे जाए, जो मेलो अंगर नाए उड़ जाए हावाए, ये तेरी मुन्नी भाई, जैसे उड़े हो भारा, रह जाए तूक भारा सुन मेरी शैदादी सब की हो गई शादी की में रह गया कमारा क्यों? तिरवारेन मारा बे सरम बे हया निरलज कैसे दिदे फाड फाड कर देखा था चुड़ेल मुनी बाई को हा? अरे वो तो है यह देखने की चीज आहाहाहा देखने की चीज है आवरा कल मुही एक दब बदमास है तुझ जैसी आज तक तुने मुझे एक भी दमड़ी नहीं दी और उसे क्या देख लिया? उस पे रुपे पे रुपे पे रुपे पे रुपे निचावर कर रहा था नाव पीटर अरे चलोक्ती उसके एक इशारे पर तो मैं अपनी जान भी मिचावर कर दूँ जान क्या तो फिर जा मर यहां क्यों बैठाए जाना तो औरे उसकी गोद में हाँ मैं भी आज ही अपने बापू से कह दूँगी कि जल से जल मेरी शादी राम मुर्टी पहलवान से कर दे हाँ अरे वह तेरा बैया क्या कराइगा तेरा बाप तो अपनी शादी नहीं कर सका था वह तो मेरी मा ने कर वा दी तित तरस जूते खाएं ये भी घर के हैं घर के जूते भी मुझे खिला दोगे चाचा तो खुद क्या खाऊगे हराम पोर हाइस के मेरे घर की तरफ नदर मस्क करना तुमारी लोंडिया में डोरे दाल रहा है अरे तुमारी लोंडिया दाल रही है मुझ पर ले समाल इसे अरे रुक जा तेरी तरह अरे रुक जा तुमारी दिन्दा नहीं छोड़ूंगा गाउं के साथ तुमारी टुमेरा कुछ नहीं के विखार सकता है जमींदार करा है अच्छा अच्छा तुमें त्यारा इलास करे रहूंगा पहले अपना बुखार तू उतार घाँ के मां ले रिया जाता ।र र हम no आन प्र नहीं को उत्हरा करना जा आज चै कॉट और अ हाँ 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 चाचा लाठी को तो तेल पिला दिया तुछ अपना भी तो सोचो अरे चल मेरे घोडे टिक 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 चल मेरे घोडे टिक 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 पता नहीं मा राज से मेरे गले में खिचखिच सी हो रही है दादी मेरे गले राज दोनों में किचखिच हो रही है तुम चाचा भतीचा दोनों बहुत शरारती हो लो वो खलो क्या है रे सुरज, कुछ नी भाईया, वो भाईया मुझे कुछ, क्या कुछ बाबा, चाचा को कुछ पैसे चाहिए, दे दो न चाचा के वकिल, तेरा चाचा गुंगा है क्या, क्यों चाहिए पैसे, भाईया मुझे मंडी से नहीं लाठ्या खरीब नहीं है, चुप, कोई लाठी बाडी नहीं, किसी दिन अपना सर फुडवाएगा किसी से, ऐसे भी क्या है जी, क्यो थोड़े से पैसो के लिए मेरे देव जी का दिल, बादी जिंदाबाद, तुमने इसे बिगाड रुखा है प्रभा, और, तुमने मुझे, जय हो, जय हो माम बाकी, आओ बेठो, घीता, अपने बापो को ताजा मठा पिला, अरे नहीं, मा नहीं, आतमार पे तो वैसे ही खुशी से बरा है, गीता के ससुराल वाल काल इसका सबुन मांगने आ रहे है, अच्छा, कि अपनी गीता जल्दी पराई हो जाएगी, नहीं मा नहीं, हम तो कछोड कहीं नहीं जाएगे, पगली कहीं की, बेटी तो होती ही है पराया धन, एक न एक दिन तो जाना ही पड़ता है, भीकू, भागवान में मुझे बेट मां, तुमने हम लोगन के खातिर एतना किया है, एतना किया है, कि साथ जनम तक हम तो हारी करजा नहीं चुकाए सकी, तो रहा थ से, अगर एक रते नयदान हो जाई, तो हमार और यो गरीब के बेटी के लोग पर लोग सुदर जाई, नहीं रे, लोग पर लोग तो मेरा राजाजी गौनाले जा राजाजी मुरी चड़ली जवानी गौनाले जा राजाजी ओ ग्यों आके आरी आरी मारे पीछ खारे गौनाले जा राजा राजाजी कौने भाई ग्यों आके आरी आरी मारे पीछ खारे गौनाले अज़े लंगूर की आउलाद सामने से मार ना पीछे से क्यों वार कर रही है जाजा पैसे के भाई अरे ओ लकडी पहलवान बेर भी नहीं जेले जाते अब मार के दिखा निशाने बाजनी मार मार के चलनी कर दूंगी मर्दूए राम कसम एक भी बेर नहीं लगने दूंगा अपने बदन पर और अगर लग गया तो लाठी चलाना छोड़ दूंगा तेरी कसम और एक बात मेरी भी सुन ले अगर तू बेर ना मार सकी तो जो मैं चाहूंगा वो तू मुझे करने देगी मंजूर मंजूर तो पर चलो उतर में दान में मंजूर चल, मार, मार! येले! चल, चल! येले! क्यों, बेर कदाब? हाााा! हाााा! मुखाल! मुखाल! आदा बेर तुम खाओगी, और आदा बेर हम खाओगी! हााा! एह! चाकुर साब आगे! नमस्केर! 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 गाओवासियों, हर साल की तरह इस साल भी, गाओव अननपुर और बाकी के दस गाओं के पंचों ने, सर्वसंमति से, आदानिय ठाकुर जजबीर सिंग जी को ही अपना सर पंचुना है! अगुर जस्वीर सिंगी! नमस्केर जो आद एकुर जैस्वीर सिंकी ङ दूआई है दूआई है दूआई है दूआई है दूआई है सरकार मेरी ऐसी बेज़ती क्यों की जानी है मालिक मेरा क्या गसूर है तूने हमारे साथ घद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् लेकिन सरकार शाफ में है को जमी लगोगी ही सच, सच, सच अरी अराण इस गाउ में सच वो है जो हम कहते हैं लेकिन पंचायत में जूट बोरकर मैं अपनी आत्मा की ध्या कैसे करता है भरी पंचायत इस पगडी की बेजड़ती रहता मालिक तेरी पगड़ी की इज़त तो हम करते हैं, उतार दो इसके बगड़े, नहीं, मालिक, मुझे जाहे सुभार दो, मुझे जिद्धा करवा दो, मगरी मेरी बेज़ती बद करवा मालिक तुनो गावालो सुनो लगातार तीसरे साल हमारे गाव अनंतपुर के सुरज ने रामपुर के मशूर लठेत, रामूर्थी को लाठी के दंगल में हाकर पहला इनाम चीता है जै जै च्छगो उस्ताद च्छगो जीबार के च्छगो अल्छा की शुष्कतिया तुमने है आरे राम मूर्ति की चतुराई को पानी पिला दिया गुरु ने आरे अंबा का बेटा है शाक्षाद दुर्गा का शेर है मेरा सर्जु आरे क्योंने क्योंने इसी बात पर एक और हो जाए हाँ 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 एक बात पनले नहीं पड़ी गुरु कि लाजो परचाई के तरह तो पीछे पड़ी रहते हैं तुम्हारे लेकिन आज दंगल में वावा कर रही दे राम मूर्ति की अरे वो वो क्या है हरिया उसका बाप जो है वो जमींदार का हुका तो सुसरी बेट चिलम्ची होगी की नहीं होगी है करें दो यह जा रामपूर गाउं जा और राममूर्ति के घाओ पर हल्दी गुर्ड लगा जाकर उसके घाओ पर गुर्ड लगाय मेरा ठेंगा नहीं तो तुझे गुड खिलाने आई हूँ अरे जाद दोगली दंगल मैं तो उचल उचल के शैजरी ती उस रामूर्ती को देरी थी कि नहीं हाँ हाँ वो तो मैं तुझे जलाने के लिए कर रही थी ताकि तू और जोड लगाए और दंगल जीत जाए अरो यारो ओ यारो इन्हें मेरी जीत की कामरा थी हाँ थी थी तो यह साबित करने के लिए तुम्हें इम्तिहान देना पड़ेगा इम्तिहान यह भांग का प्याला पीना होगा भांग हाँ हाहाहाँ बँब बांब बु आरे झाल झाल लगा रगडा तो मिट गया जगडा के तेरा मेरा मेल हो गया लगा रगडा तो मिट गया जगडा के तेरा मेरा मेल हो गया लगा रगडा तो मिट गया जगडा के तेरा मेरा मेल हो गया दूसरा इंतिहां अब क्या है तुम्हे कुए में कुद न होगा बस वो चीज नहीं जो धर जाओ तु जो बाले में घर जाओ तो एक इशारा कर दिल में खड़ी खड़ी यह मर जाओ इस तेरी अदा पे मर जाओं सारी दुनिया से लड़ जाओं घर बना लू आ तेरे दिल में मैं आज न वापस घर जाओं सारी दुनिया तमाशा देखे शुरू अब खेल हो गया सारी दुनिया तमाशा देखे शुरू अब खेल हो गया सारी दुनिया न वा जाओं आप एंटाल न वभाणम जा में तुसे लोगा बड़ करे दुनिया झाल झाल तुझको कोई होश नहीं इसमें तेरा कोई धोश नहीं हट पीछे, हट पीछे ये क्या परता है अच्छा इसना भी धोश नहीं मैं होश में हूँ मग होश नहीं मैं आशिक हो खर गोश नहीं क्या तो में बात नहीं करता या होता मैं खामूश नहीं बंग पी के तु बंग पी के तु आलगारी से ओ संदी और मेल हो गया लगा रगडा तो मिट गया, जगडा रग तेरा मेरा मेल हो गया इतर ब्द वहां रवड पsteत बाम दो के मुल ऑर्र दो । जान निकली जारी है हर चीज़में उटावली करता है हाथ दोहिती में चलो एट पांध हो किया खाना खाने बैट गया ऐसे ही खाने के बाद हाथ दोनुहें न मा मेरे चौके में बिना हाथ पाउंद होई रोटी नहीं मिलती, चलूट ठोले सूरज वर्नक खाने से हाथ दोने पड़ेंगे दुहाई है, अरे दुहाई है माँ, मा, मा, मेरी रक्षा करो क्या होँ, मुनीम जी? अरे ये पूछो, क्या नहीं हुआ, तुम्हारे इस कपूट में तो मेरा जीना दुबर कर दिया है आज तक गाओ में हुड़दम मचाता था, मैं तुम्हारे लिहाज के मारे संबर जाता था, लेकिन आज बानी सर लांग गया है अरे ऐसा क्या किया है सुरज ने? अरे तुम्हारे इस कालिया नाग ने आज मेरी लाजो को डश लिया देखी, देखी इसकी हालत देखी, अरे बिल्कुल चुडएल लग रही है चुडएल अरे चुपकर, सन्मन की सुद नहीं है इसे और इसकी ये दशा इस दुष्ट में अपने लॉंडे लपालों के साथ भंग पिला कर की है अरे मा, अब तुम ही बताओ कौन बिया करेगा इसके साथ अरे अपने छोड़े को समझाओ, वर्दा मैं ग्लाव छोड़ कर चला जाओंगा मा, माफी देदे, पिर ऐसा नहीं होगा मा, माफी मांग नीलकंट से, अच्चु चाप वहां कान पकड़कर रुक्रू बैज़ा हुँ सुरज, सुना नहीं मैंने क्या कहा कुक्रू कुकू अरे चुपकर, अब आगिया दो मा, ताकि मैं भी इस भावली को घर ले जाओ और उस पर ठक्ठा पानी डालू ठैरो नीलकंट, मुह मिठा करके चाओ बस मा, तुमने पॉपी को सजा दे दी, मेरा मुह मिठा हो गया खीर, जीती रहो मेटी, दीरे बेटा, दीरे, दीरे अचा, केसर भी डलाए है गदे की अउलाद, उन्लुक के पठे मुनीम, उका बहुआ दिया साले अगर तेरी रोटी भी हराम नहीं की तो मेरा नाम भी सूरज नहीं अब मेरा कानुगा साले तेरे घर में जाचा, जाचा, तुमारे लिए खीरा पूरी लाओं अरे जीओ, मेरे शेर अरे, बता मा आ रही है, तो जाके चुपचा, जाके चुपचा नर्त मुझाएगा ये मुनीम का बच्चा, सामने रख्यों ही रोटी हटवा दी लो देवाची, जल्दी से खालो, बहुत भूखे होगे अब क्या बता है, बावी अरे मर गए, छिपचाओ बावी, छिपचाओ मा रही है सर्जु भाया खाला खालो, मा का है सू रही है तो ठीक है चुपजा, चुपजा, चुपजा सूरज कुछ खाया तुने तुमने हुकम दिया कि आज मुझे रोटी नहीं मिलेगी तुमारे हुकम के खिलाते आपता भी नहीं हिल सकता अच्छा चलो आजाओ तुम सब बाहर अपने अपनी थालियों लेकर तुमार प्यार करते हैं यह सब तुझे और तू है कि सारा दिन मटर खश्टी करता रहता है क्यों करता है ये सब चल बैट तुने खाया मा तुझे भूका रखकर मैं खा सकती हूं कभी कभा मैं शहर जा रहा हूं कुछ ना हूं तुमारे लिए वहां से शहर से अपने आपको तहीं सलामत वापिस लिया आना मुझे और कुछ नहीं चाहिए ये तुम दोनों कहां जा रहा हूं हम भी तुमारे साथ शहर चलेगा भाया कुछ जरूरी काम है क्या जरूरी काम है चाचार मैं शहर में नौटंकी तेकने जा रहे है कोई नौटंकी वाटंकी नहीं देखेगा ये राजा मंडी जा रहा है तो घर का कामकाच कॉन देखेगा बाहर जाके मुंची जी से हिसाब किताब ले और फिर भीकू के संग जाकर गन्ने के खेतों में पानी लगवा समझा रजट तुझे जाना है तो तू जाना अपने बाबा के साथ मैं चाचो काके राज छोड़के कैसे जा सकता हूँ ठीक है तो फिर तू यही रहे तो इस पे नजर रखना जी माजी चल राजा आयो मा राजा तो मंडी जाही रहा है उगराने के लिए तो पूरन दरजी और लालचंच सुनार के यहां से गीता की शादी के जोड़ा और गहने लेते आना अच्छा मा अब तुम मेरे नजर बंद हो बोलो तुम्हाने साथ क्या सुलूक किया जाए चोड़ दिया जाए या तुम्हारा ना बंद हुए नई लुतर भवी कहां बंद होगी अब बोलो तुम्हाने साथ का सुने क्या जाए जाए आए माजी जाए जो जो पाऊं दबा दो दो चाचा ठक गए होगे वका लोड़ा त अ साफाजी चा मुंची शाब और भीकू के संग जाकर गन्हे के खेतों में पानी लगवा मा मेरी रोटी खेता भीजवा देना क्या जा भीजवा देंगे कहे naszego क Literally the amount of अपना मुलना क्या बात है भाबी आज ये कर गवर गनेश क बनकर। अब ही तक माची ने रोटी नहीं बीक्या इसे अरे मैं तो भूले गई, बंसी के बाग से तोड़ के लाई हूँ तेरे लिए, ले, खा ले पेटू अरे, देख लो, देख लो भाबी, कितना नास उकरा है ये, इस नास पीटी के लिए मैं अपने बाप के गाली गलोट सुनू, मार खाओ, बाग से चोड़ी करू, और ये, ये अपने फटे हुए मुझसे दो मिठे बोलने ही बोल सकता मुझसे, उल्टा वार करता है वार तो अब मैं करूंगा बतोडी, चले पर निमक छड़कते है आदा ओसे ठाकुर साहाँ, आओ, बन्ने आओ शहर आया था, सोचा हुजूर के दिदार करता चलू और सुनाओ, गाउं में तो सब ठीक ठाक है न अब क्या बताएं हुजूर, जब से आपने गाउं छोगा है वो महफिले, वो जलसे, वो मुझरे, सब हवा हो गए अब हम गाउं जाएं भी, तो किस मुह से बनने कि हम मजबूर हैं, क्योंकि हमारी बेटी अंबा के बेटी राजंदर को चाहती है और जब हम ये बेज़ती बरदाश्त ना कर सके, तो हम खुद प्रभा से मिलने के लिए के प्रभा देवी, हम जानना चाहते हैं कि हम में क्या कमी है, हमारे पास दौलत है, इस्जत है, सब कुछ है, इसके बावजूद आपने अंबा के बेटी राजंदर को पसंद किया, क्यों, आखिर उसके पास क्या है, जो हमारे पास नहीं तो क्या हमारे कोई संसकार नहीं, आपके संसकारों को दौलत की पीमत लग गई है, अब वो संसकार नहीं रह गए, शराब और आयाशी की दलदल बनकर रह गए है उन सारे पुराने बातों को भूल जाएए ठाकोर साहब, मेरी मानिये, शादी कर लिचे बन्दे मिया, सुहाग रात तो हम यहां रोज ही मनाते हैं, लेकिन जो चोट उस खमंडी औरत ने हमें पहुंचाई है, उससे हम जिंदगी भर नहीं भूलेंगे आदावर ही ठाकोर साहब कलिया खुब चुन-चुन कर लाती हूँ गुलावी भाई आपके खिदमत करना इस बन्दी का पेशा है, हुजूर मुनी भाई कहा है? अपने कमरे में हुजूर का इंतजार कर रहे हुँ, मुनी वाँ, क्या बात है पैसे घुसे में तुम और भी खुबसूरत लगती है, मुनी भाई जाएए, ये चिक्मी चुपडी बात है हीरा बाई को ही सुनाएए जाकर हीरा बाई? क्या कह रही हो? कौन हीरा बाई? परचाई कहीं के, चूइट मत बोलिये पिछले शनीवर आपने हीरा बाई के यहां रात नहीं गुदारी उसके तबची ने मुझे सब बता दिया है जल गई? इसका मतलब तुम सचमुचा में चाहती हो अहाँ अहाँ, अरे लंबा, इतना सुन्दर साधी का जोड़ा तो मुझे अपने ब्याह पर भी नहीं मिला था अच्ची, बहुत सुन्दर जोड़ा है जब तुम्हारा अशिरवाध है नानी हम का बुलाए रहिन मा? देख तो भीकू, यह गीता के ब्याह का जोड़ा और गहन है ठीक है न? यह एतना कुल करेका काजर होत रही मा? अरे, एक बेटी ही तो ब्याहनी है कोई कसर नहीं छोड़ेंगी धूमधाम से शादी करूँ यह अपनी गीता की लो नानी मा? गीता जी यह देखो तुम्हारी शादी का जोड़ा और गहने का, इस सब, इस सब, इस सब हमारे हम तनका आज ही पहनकर रामलीना में जाएंगे अरी बावली, यह तेरे ब्याह का जोड़ा है इसे ब्याह में ही पहनना तो फिर हमार ब्याह आज ही कराए दो हम तो इनका आज ही पनेंगे बगवान बेशरम बोड़ा गई है का बड़े लोग उनके सामने ऐसे बात करते हैं तो जाओ हमें ने करने साधी वादी नहीं सीते नहीं राज महलो में पली चनकनंदनी बनबास के दुखो को कभी झेल नहीं सकेगी भूक और प्यास से सारे आदर्श तूटकर दिखर जाएंगे भूक और प्यास के डर से अपने आदर्शों से गिर जाने वाली सीता को राम की पत्नी कहलाने का कोई अधिकार नहीं नाथ कठिन रास्तों पर चलते चलते तुम ठग जाओगी सीते पत्रीली धर्ती पर सोते समय तुम्हारे कोमलंग कर रा उठेंगे त्री वो शक्ती है जो घर को स्वर्ग और आंगन को फुलवारी बना देती है इश्वास कीजिये रगु कुलति लग सीता जंगल को भी मंगल बना देगी तुम इस अनबन कलवसन असनु कंद फल मूँ मैं भी अपनी शादी का जोड़ा पहन कर आती हूँ मोई देने दो गूँ मोई पहन कर दोड़ा पहन कर दोड़ा बना देती है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो मत कर दो झाल झाल आपका वियान मने लिख लिया है आप यहां दे अस्तकत कर देजी झाल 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 पात पीड़ियों से यह सर किसी के सामने नहीं चुका सम्दर लेकिन आज आज मैं जस्वीर से अपनी पगड़ी अपने पुर्खों की इज़त तुम्हारे पैरों में रखकर तुम्हारे अपनी पेटी के सुहाग की भेक मांगता हूँ पात जाग रहा हूँ मेरे सुहाग को बचा लो बाजी इसके सबस्वे बापकी जाय रहने तो बाजी यह यह मुर जा जाएगा तो आपके पाँ बढ़ती हो बाजी, तो आपके पाँ बढ़ती हो बचालो बाजी तेरे दुहाद को बचालो पुसी खूसी जालाडो पीके नगरिया कह भींगी अकिया हामा भुली मत जईया तु बाबुल के सुधिया फिनो लोटी आई हाई द्वा भुली मत जब पाँ पाँ और भुली हो झाल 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 कर दो कर दो कर दो अधालत की कारवाई शुरू की जाए Your Honor मुल्जिम ठाकुर राजेंदर सिंग वल्ड ठाकुर बानु परताब सिंग गाउ अनंत्पुर पर इंडियन पैनल कोट की दफ़ा 376 के तहट अपने नौकरानी गिता यादो के साथ बलाद कार करने की कोशिश और इंडियन पैनल कोट की दफ़ा 302 के तहट अपने नौकरानी को कतल करने का अलजाम है Your Honor ठाना अनंत्पुर के दरोगा की रिपोर्ट के मताबिक मुल्जिम राजेंदर सिंग के इन संगीन गुनाओं की सरफ एक चश्म दिद गवा है और वो है मुल्जिम की माज श्रीमती अंबा देवी श्रीमती अंबा देवी ने खुद मुल्जिम राजेंदर सिंग को पुलिस के हवाले किया था That's all your honor अंबा देवी सरकारी वकीर ने जो पुलिस की रिपोर्ट अभी अधालत में पढ़ी है उसके बारे में आपको जो कहना है यहां कर करिए पर गीता की सौगन खाके कहती हूँ जो कहूंगी सच कहूंगी मेरे बेटे राजेंदर सिंग ने गीता की हत्या की है नहीं शर्ट भीत जमे में वार में वकार भीत झाल में वार मुझरिम राजेंदर सिंग्ग, वल्ड ठाक और भानू प्रताब सिंग्ग के वैश्याना जुर्म की वाहिद एक चश्म दीद गवाद, मुझरिम की मा, शरीमती अंबादेवी के बियान को मद्दे नदर रखते हुए, यह अदालत मुझरिम राजेंदर सिंग्ग को इंडियन पिनल कोड की दफ़ा 302 के तहट सदाए मौत का हुक्म देती है, झालत मुझरिम देती है, झालत मुझरिम देती है, झालत मुझरिम देती है, कर दो परो को जालत मुझरिम हुक्म देती है, क्यों हो जालत मुझरिम देती है, सिफ़ा जबने का हुद जारत मुझरिम देसी तो नदरियर्षी शम्छत्रत्रत तुम अथ Genderिन हो मैं चाचा के पात रुखना मैं दादी के पात हुए चाचा मुझे नहीं झाना जिटादी तुख्रादी मुझे नहीं झाना जोड़ो ज्जच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च रजब बेटा, दूद पीलो मैं यह दूद नहीं प्यूंगा मैं काली गाय का दूद प्यूंगा और वो भी अपनी दादी के हाथो से दादी के हाथो से दूद प्येगा उस दादी के हाथो से जिसने तेरे सर से तेरे बाप का ताया छिल लिया वो तेरी दादी नहीं है बेटा वो तेरी दुश्मन है वो हम सब के दुश्मन है आज के बाद कभी उस मनुस औरत का नाम इस घर में मत लेना बेटा कभी मत ले न आओ नानी कैसी हो अंबा? ठीक हूँ रजट से मिलने कहीं थी क्या बताओं अंबा? जब से ओ लोग रजट को ले गए है उम्हारा पोता ना कुछ खाता है ना पीता है दिन रात बस उसके जबान पर एक ही रट रहती है कि काली गाय का दूद पीऊंगा दादी के हाथ से काली गाय का दूद पीऊंगा दादी के हाथ से झाल झाल दादी बच्या मुझे यहां से ले चल दादी मैं यहां नहीं रहना चाहता पहले तु दूद पीले मेरे लाद देख मैं ताली का दूद लाई हूं तेरे लिए ले तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इस घर में आने की अपने खूंद से भरे हातों से मेरे बेटे को दूद बिलाने की इसके बाप को तो फासी पर लटका ही चुकी हो अब इस पर भी जादो तोना करके मुझसे च्छिन लेना चाहती हो ऐसे अपशब मत बोल बहूं राचत मुझे जान से भी जादा प्यारा है तब ही तुमने इसके बाप के जान ले ली मैंने हाँ हाँ तुमने तुमने हमारे जुके हुए सर पर लात मार कर हमारे पुर्खों की इज़त पर ठूपकर हमारी बेटी के सुहाक की हत्या की है तुमने अपनी जिद और हट के मारे हमारे दामाद को सूली पर चाहाया है जो सूली पे चढ़ा वो आपका दामाद था तो वो मेरा बेटा भी तो था सम्धी जी खामोश फिर कभी हमें अपना सम्धी कहने की जुर्वत ना करना ये संबंद राजा की चिता में चल कर राक हो चुका है और वो चिता और उसकी आद तुम ने लगाई थी जिए अपनी मौत और अपनी चिता का जिम्मेदार खुद राजा था जब भी कोई घोर पाप करता है उसे अपने करम का फल भूगता पड़ता है जिस पल मेरे बेटे ने उस कुवारी लड़की की हद्या की उसी पल उसने अपनी मा की मम्ता की तो यह है कि पाप कोई करता है और उसका रोना सिंदगी भर उसके सगे ही रोते हैं बहु मैं भी बिंती करती हूँ राचत को लेकर अपने घर चलो घर कौन सा घर जहां से मेरे पती के अर्थी निकली वो घर जहां से मेरे सहाग के चूड़िया दोगी तो घर नहीं शंशान घाठ है अरे बहु तेरा सहाग लुटा है तेरी मां सुनी हुए है तो मेरी कोड भी तो सुनी हुए है मेरी मंका भी तो बे मौत मुरी है लेकिन खुड़त के ऐस्ले के सामने हम सब को शीश झुकाना चाहिए चीश तुम जुकाओ जाकर अपने घर में हमारा सर ना किसी के सामने जुका है ना कभी जुकेगा पिताजी ने बहुत बड़ी भूल की थे तुम्हारे सामने जुक कर वो नहीं जानते थे कि तुम क्या हो हमारे घर में खूनी और कातलों के लिए कोई जगे नहीं महां कहता हूं दिगे तब लंदीर तुने मेरी मापर हाथ उटाया मेरी मापर हाथ उटाया माकसम मैं तेरे हाथ तोड़कर रहूंगा कमीन? कुत्पे! तुने मेरी मापर हाथ उटाया! सुरज, सर्चु, कुत्पे... तुने मेरी मापर हाथ उटाया! सुरज! क्या गुर्साब, इसे माफ कर दिए सुरज, छुटे तुझी मेरी देन, सुरज पेरा कुछ सूरता कि मैं यहाँ ही इस लोगों को कुछ दोश नहीं है चल पेटा, कर चल कर चल सूरत वो बद चलन और बद कमाश तो तुम्हें छोड़ कर चला गया प्रभा लेकिन हम तुम्हें यकीन दिलाते हैं हम तुम्हें कभी नहीं चोड़ेंगे सुनो, सुनो, सुनो सुनो, गावालो आज अनंतपुरो और उसके दस गाओं के सरपंच का चुना होने वाला है इसलिए दिन के तीसरे पहर गाव की चोपाल में सब लोग इगठे हो जाएं अरे भाईया, इस साल भी अपना कूर्टा पाजामा टोपी और पात्सेर गुर पक्का है अरे भाई, ठाकुर जस्वीर सिंग के इलावा अनंतपुर का सरपंच और कूर बन सकता है अरे ठाकुर साब आगे अरे नोगों के पंचो ने इससाल, सर्वसंमति से मांबा दो अपना सफ़पंचु ना है पंप Girid पंप Girid पंप Girid पंप Girid अकिसाद, पंची नी भून की है मनपडदवार, सरपंच पंदी लायक नहीं हूँ मैं आपसे बहुती करते हूँ सरपंच की जिम्लेदारी आप ही संबाए चल्वा मां बकी जाए जाए! भायो, आज का दिन हमारे गांब के लिए सबसे बढ़ा शुब दिन है वह से तो हर साली मां उंबा गाओ के मंदिर में दुर्गा माता का जगराता करवाती है लेकिन आज हमारी सरपन बनकर मां दुर्गा का जगराता कराईगी मां बाकी जै! मां बाकी! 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 अपनी बहन की चूरिया तूटने का तमाशा तो देखी चुके थे अब अपने बाकी इज़त को हठ्यारिन अंबा के पहरे तुने पिस्ता भी देखाए! शाबाश मेरे जीर! शाबाश! मुझे तेरी ये सुनी मां की सौगंद है! मैं अंबा की हस्ती को हमेशा करें मिठा दूगा! रणवीर! अंबा को इतनी आसान मौत मत मरो! उसने सारे गाउं के सामने हमारा सर नीचा किया है! उसे तिल-तिल करके मारना है! अंबा को तिल-तिल करके मारना है! असी चार, चुछाँ डूरासी कंटेया वाली माता तेरी शनारी ये ऊचिया पॉना वाली माता तेरी जगाई है उचिया लाटना वाले माता तेरी जगाई है कि शेरों वाली माता का जबनां खुबा पर आता है जनम सपल हो जाता है जनम सफल हो जाता है अज माता का जगराता है चेमान शादी जागो सोने वालो तर जागो सोने वालो तर्शन देने वाली माता है, माता का जग राता है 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 माले माता की जै जै बोलो जै जै बोलो कि यह उन्या कि झाना शाइएं। अंबा तिरी होईली में आग लग गई ्षब तो T प्रॉज तो T T T ये ऱ लूख लभाज सकता है अर दोगा लुट अर्भाज़ कि अर राज़ कि ये लुट अर्ऑाज लगाज रहाज लगाज भाज वाज रहाजा हुश के टुट इस लुट इस इस लुट करको कि लग्स चाहएंगा साया उपे लाएंगा से घ्ट जोरा हें और चाहएं तरांगा टॉँछ रार लो टुट चाहएंगा टॉष एम लोग्से चाहएंग कर दो दो एंच एंगा रखन गब है और बो को दो एंगाम दरोगा जी, यह क्या तो बाशा है, दरोगा जी, मैंने इस हराम खोर को सब के सामने मेरी हवीली में रंगे हाथों आग लगाते पगड़ा है, आप रिपोर्टर्स कीजिए, और इस शैतान को हवलाद में बंद कीजिए, सूरज, रात बहुत हो चुकी है, कर सुबर दस बजे, तुम सब चशंदीत गवाहों को लेके यहां आ जाओ, मैं उनके ब्यान लेकर करणूनी करवाई करूँगा, गवराओ बस सूरज, तुमारे साथ इन साफ होगा, चलो, यह आपने क्या किया चोटे ठाकूर, इन नमक हरामों की इतनी जुरत, कि मेरे बेटे की मुश्के बांच कर उसे ठाने ले जाए, यह एक बेट के घर में आख लगा तूँगा, ठाकूर सहब, कल तक के लिए मैंने कानूनी करवाई टाल दी है, लेकिन कल अगर सब चेशन दीद गवाहों ने गवाही दे दी, तो मैं मजबूर हो जाओ, कवाहों की तुम चिंदा मत करो दरोगा, हम सब का मुँ बंद कर देंगे, लेकिन हरी हरन का मुँ कैसे बंद करेंगे, वो भी आया था, कल वो भी कवाही देगा, वो कवाही नहीं देगा, हरी हरन कल कवाही नहीं देगा, बुठे अगर तूने जबान खोली तो मैं तेरी जबान काट कर गाउं के कुट्टों को खिला तूँगा चलो हाद सुरज कौन कौन है तुम्हारे चेशमदीत गवा जिन्होंने कौर अन्वीर सिंग को तुम्हारी हवेली में आग लगवाते हुए देखा इन सब ने देखा जरोगा जी यह न थू यह हरिया यह पांडे मुलारे क्या देखा था तुम लोगो ने आपताओ मुंको कि अपर लोगी कर देखा है पांडे जोखा है बताओ मेरोगों को अड़ै पताओ जोगत ने रण्वीर को देखा मेरा घर चला तो यह ए मैंने देखा था मैंने इस मर्दूद रन्वी को सर्जू के घर को आग लगवाते देखा था दरोगा जी अरे देखा तो इन सब ने भी था मगर ठाकुरों की डर और जल्म के मारे इन सब के मुगो लखना मार गया है अरे खामोश नमख ख्राफ ये जूट बोल रही है दरोगा साहब इसके बयान पर आप ध्यान मत देना ये तो पागल पगली है पावली है अपना बहा बुरा नहीं सोच सकता कर रात कोई अपने घर से निकली ही नहीं थी जूट पूर रहे हैं अरे जल मैं कहता हूँ तरोगाजी तेरा कोई और गवाई है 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 तरोगाजी चाचा हरी हरन तो जा हरी हरन को लेकिया नानी चाचा हरी हरन का है वो यह गवाई देने की नहीं आया हरी हरन अब कभी नहीं आएगा बेटा क्यों नानी क्यों जोट वो बोल नहीं सकता था और सच यहां बोलने नहीं दिया जाता मार डाला उसे सुलम के ठेके धरूने मार डाला अल्द बेस, शुक्रिया एक छोदो इसे नहीं पेठे, नहीं पेठे, नहीं इस पेचारे का घर जल गया है ऐसी हलत में कोई भी आदमी अपने होश औ हवास खो सकता है बिठे, जोरज, यह मत्से काम लो चोड़ो बरे यह सब क्या हो वो अंबा मा जिससे ज्यादा प्यार करती है उसकी बड़ी सथें पर इक्षे लेती है उसकी खेल नेरा ले तो दिल छोटा में कर मा, चोटा मूँ बड़ी बात तो हरा एक चोटी से जोपने है मेरी तुम्हें कस्ष तो होगा मेरे घर चल कर रहा हूं मैं मा जुर्पादे चर्मों में बैठी है इससे जब अच्छी है पवस्त्री जगा भना और कहा है मा पेच्छा जुब नारा है नांतर इससे जब अच्छी है इससे जब अच्छी है म सबतके चाचा आज दिरे दिरे मेटे तुह यहाया क्यों है जा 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 पूर्झञा अपने खर जा मेज चाचा मैं तुम्हारा सब मिल कर अतना घरर होंगा और तुमारे वद्धाटी की साथ नही रहूंगा जया जो को ऐसाथ नही कांस não वा जो जो सब्सास्ट हा जो जो जाए messaging की साथ यह म को प्लाइक जची उख और पना मैं कांस? लुप लुप से लुप स्वार खुप से लुप से रहा है झाल झाल एक स्वर्ग है आश्मान पर एक स्वर्ग है धर के पर एक स्वर्ग है आश्मान पर एक स्वर्ग है धरती पर आस्मा के स्वर्ग से सुन्दर स्वर्ग ये अमारा है वहाँ जाने क्या है क्या नहीं है यहां घर हमारा है एक स्वर्ग है आसमान पर एक स्वर्ग है घरती पर आसमा के स्वर्ग से सुन दर स्वर्ग हमारा है वहाँ जारी क्या है क्या जही है यहाँ घर हमारा है एक शर्ग है आसमार है एक शर्ग है भर की फ़र ओ यह सारी दुनिया कहती है इस घर में अंबा रहती है मत संचो एक मकान है यह दिवी मा का मरदान है यह इस बात का सब को ध्यान रहे इस घर की उची शान रहे हमको मा तेरा कहना जान से भी प्यारा है माहा जाने क्या है क्या नहीं है यहाँ घर हमारा है मेरी ऐसी बभू ऐसी बचे संजोग है मेरे कितने अच्छे मा तो हम सब की माता है तुझे कौन की यादा भाता है इस घर की शान है तुम सब से मेरे जार में जान है तुम सब से कोई दिल चाहे तुकडा कोई आँख का तारा है माहा जाने क्या है क्या नहीं है यहाँ घर हमारा है एक स्वल्ग है आसमार पर एक स्वल्ग है घर की पर एक स्वल्ग हाँ अपनों के दीप जलाओ आओ प्यार की जो जगाओ ऐसी है ये प्यार की जो दी जो कभी भी कम ना होती ओ ये रात है दिपों वाली माना है आज दिवाली माता तेरी मम्ता का ये सारा उचियारा है महा जाने क्या है क्या नहीं है यहां घर हमारा है एक स्वर्ड है आशमान पर एक स्वर्ड है घर की पर कर दो तेरी जो कर दो दो झार नहीं है रहाँ को तब तेरी जो जगा तेरी माता हो दिन आया पड़ा ये रंगीला रंग विखर गया नीला पेला अमत छे खया मत कर दूँगी तेरी मां से शिकायत कर दूँगी क्यों हार ये लोगों हूली का या खिल है फोख मिचोनी का पकड़ूंगा मैं पीछे दोड़ूंगा आभी तुझे रंग के छोड़ूंगा अखिया कहा है देरवर जी कहां ये इशारा है वहाँ जाने क्या है क्या नहीं है यहाँ धर हमारा है एक स्वाइद है आसमान खर एक स्वाइद है दर की खर एक स्वाइद है आसमान खर एक स्वाइद है आसमान खर जाने क्या है और अरदी रहो बहुत दिन लगा दिये शहर में कुछ बात बनी बात कैसे न बनती पिता जी आप हुकम करें और वो काम न हो ऐसा चमतकार हुआ है कि अब अंबा की सारी जमीनों की मालकिन मेरी बेन प्रभा होगी लेकिन कैसे रनवीर अंबा की जमीने तो सांजी है उन पर सबका बराबरी का हग बनता है बनता था कहो प्रभा ये कानूनी शत्रंच का खेल है शैतुम दोगी मात से अंबा को बचना होगा बिलाशक अंबा के खेतों पर उनके कुंबे के हर आदमी का बराबर का हिस्सा है लेकिन अंबा के पती भानू परताब सिंग मरने से पहले अपने खेतों को अपने बड़े बेटे रजिंदर सिंग के नाम कर गए थे और जीजाजी के मरने के बाद उन खेतों पर अब कानूनी तोर पर तुम्हारा अख है पर रणवीर जहां तक मुझे मालूम है अंबा के स्वरगवासी पती ने तो ऐसी कोई वसीयत नहीं की थी उन्होंने नहीं की तो क्या हुआ हमने करवा दी ये रही स्वरगिया भानू परताब सिंग की वसीयत अब अंबा और सूरज इस वसीयत को जूठा या जाली साबित करते फिरे कचेरी का मामला है दस-बिस साल लगना तो मामूली बात है कब का कमबा बिचारी तो जीएगी नहीं और सूरज बूड़ा हो जाएगा अदालत का फैसला सुनते सुनते शाबाश रनवीर तुमने तो कमाली कर दिया पर ये तुमने किया कैसे दिमाग से थोड़ी से मिटी थोड़ा सा चाय का पानी थोड़े से हरे नोट बस स्वार की अब आनू परताब सिंग की वसीयत है यार अब सुवाए उस बंजर जमीन के टुकड़े के जो अंबा के नाम पर है बाकी की जमीन और फसलों को अंबा और सूरच्छू तक नहीं सकते पिता जी भूखे मरेंगे मा बेटा दोनों मा क्या गजब गेरा के गन्ना होगा खेत में आशुलाद दो मैं कटाई करने जा रहा हूँ सब मा दुर्गा का अशिरवाद है बेटा उनकी आगे मा था देख जय दुर्गा मा झालाई लनकी लनकी और उनकी बेटा अका ललाभा फक रवल के ल tulा है आप्यो थिर उनकी आपा तो उनकी आपहा है व्यो हालाई खेरियत चाता है तो खेत में पाऊ मत धरना, अबे ये खेत क्या तेरे बाप का है, तू हो तक होने मुझे मेरे खेत में जाने से रोपने हो न, तेरे ये खेत सिर्फ कल तक तेरे थे, आज से ये मेरी बेहन प्रभा की मिलकित है, लगतार अनवीर, आज तुने सुबह सुबह ह चला लिए सर्जों जा मुन्ना घर जा शराप पीगर घोड़ सवारी नहीं करते गिर जाएगा चला रहे कटाई शुरू करो अगर किसी ने भी फसल को हाथ लगाया तो वही धेर कर दिया जाएगा और प्पर जाएगा यजा होगाया जा होगाया फिर जाएगा जाएगा भाहा होगाक का भाहाईगा या आई आए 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 हाज आए! आए आएग्!!!! सुराच! ठजर दूजे जडे हुसें! कि यहां बैराकिण के खीक। यहां शेता । बढ़ना परप भीक। यहां परप हताई.. यहां बाज चीक। कि आगागे लिटता बाजुत बुद्ध परलटा बुद्धा पूछ लिजे इन सब से ये चंडाल मुझे मेरी फसल करने नहीं देरा पूरी पॉज लेकर आया मेरी फसल को हसम करने के लिए हवालात में पन हिसे कीजिए आप अबे ओ हवालात में जा इनके दुश्मन कुवर रंबीर जो कर रहे हैं कानूनी तोर पर ठीक ही कर रहे हैं अब इन खेतों पर और फसलों पर हमारा अधिकार क्यों नहीं है माजी यह सारे खेट और उनकी फसल आपके स्वर्गवासी पदी ठाकुर भानू परताब सिंग अपनी वसियत में अपने बड़े लड़के राजिंदर सिंग के नाम लिगे थे राजा की गुजर जाने के बाद इन सब पर उनकी विद्वा शरीमती प्रभा देवी का हक बन झाल झाल किसी अदलत मेरी मां की जमीन को क्या कर दो किजो पुर्टेस में प्रभा ने फूंपी पानी पिला आता हमारी स्दों को लेचरे सथाने डूंगा ज़ी अच्छा मां है मैं इसे कानूं को हाग रगा दूंगा जो सच्छाइक गला खोडता है ये कानूनी लुटे रहे राकूए तो कानून अपने हाथ में लेगा तो कानून से बड़ा है दरोगाजी नहाँ चोड़ती हूं सूरज को माफ कर दो ये नातान है सर फिरा है उच जड़ है ये फिर कभी हसा नहीं तरेगा इसे माफ कर दो दरोगाजी आपके कहने पर छोड़ता हूं माजी चलो सर्जू, सर्जू अपने बेटे से कहो के आपे में रहे और उसे ये भी अच्छी तरह से समझा दो के पानी में रहकर मगर से बैर नहीं किया करते इससे पहले के पाप का घड़ा भर जाए संभल जब रन्वीर, मेरी तो अनर्थ हो जाएका हाँ नानी, तुम यहां कैसे? बिटिया, तुम बड़े लोग हो ठाकुर साफ से कहने की मेरी हिमत नहीं, येकिन तुम औरत हो मेरी बात सुनोगी और समझोगी भी मैं कुछ समझी नहीं बिटिया, अंबा और सूरज बहुत दुखी है उनकी दशा देखी नहीं जाती मैं तुम से हाथ जोड़ कर बिंती करती हूँ उनेक शामा कर दो बिटिया, उनेक शामा कर दो मानी, तुम्हारी उमर के लिहास के मारे मैंने तुम्हारी बात सुन ली अंबा और सर्जू अपनी करनी का फल बुगत रहे है ये तो शुरुवात है उनके बुरे दिनों की अभी तु तुम देखती जाओ पेट भरने के लिए भीक मांगेंगे दोने मा बेटा अभी तुम देखती जाओ अभी तुम देखती जाओ रजट ये क्या हलत बना रखी है कहां गया था तू? मैं चाज़ा गर साथ अपना खेट जोत रहा था अपना खेट? खबरदार जो आज के बाद उन लोगों के पास क्या तरी टांगे तोर दूगे ये बाज नहीं आएगा प्रभा ये फिर उन लोगों के पास जाएगा उन लोगों की तरह गवार और जंगली बनेगा जाज़ा गारी को गारी मत दो मामा नहीं तो? नहीं तो क्या? आखे दिखाता है आज से तू इस घर के बार पैर नहीं रखेगा ले जाओ से चलो लेकिन सरकार खेद तो सर्जु ने जोट लिया खेद जोट गया तो क्या हुआ? मैं देखता हूँ गाव में उसे खाद और बीज कौन देता है सर्जु वापस करदे इन लोगों के बीज बीज वापस कर दू? क्यों मा? यह सबलब तो अपने हैं अपने हैं इसलिए तो मना कर रही हूँ मैंने चाहती इनके घर भी चला दी जाए इनके खेद भी जब्त कर लिया चाहे वापस कर देए बीज मा, मैं ये बीज वापस नहीं करूँगा हरकिस नहीं ये बीज लोटा दे सर्चु तुझे मेरी कसम तुम सब अपने बीज उठाओ और जाओ यहां से मा, कुष्टी सेवे करने का मौका दो नहीं, गोवंद, कहीं ठाकरों को कानो कान खबर होगे तो तुम सब ते कह ढ़ा देंगे वो लोग जाओ सर्चु अपने स्वार्थ के लिए अपनो को ही दुख और यात्ना के मूँ में डलना पाप होता है, बीटा हाँ यह सब तेरे अपने हैं पराया तो सिरु मैं हूँ तेरे लिए मैं पराया हूँ मेरे अर्माइन पर आये मेरी इसचाइं पर आई है तोने हर कदम पर मेरे अर्माइनों का गला घोटा है जैसे ओल जैसे तु हमा देता तुल धिए सर्चु मैं मैं तो क्या कह रहा है मैं ठीक कह रहा हूँ आज मुझे मानुँ खुआ कि इस पठ्थर की मूर्ती को पूछे पूछे तेरा दिल भी पठ्थर का हो गया तेरी मम्ता मर गई है तेरे दिल में मेरे लिए ज़रा से भी प्यार नहीं अब तु रहे यहां के लिए अपने असूलों और अपने सेदान्तों के साथ मैं जा रहा हूं सर्चु मा का मन मम्ता का मंदिर मन के अंचले उट गया मा का मन मम्ता का मंदिर मन के अंचले उट गया रूई अशोदा मैया हरे मार उट गया मा का मन मम्ता का मंदिर मन के अंचले उट गया रूई अशोदा मैया हरे मार उट गया रूई अशोदा मैया हरे मार उट गया शक हो तो शक दूर तो करने मुझे को कहीं से हाट की तक ले प्यार बहेगा फून के बदले ये एक सच है ये ही सच है ये सच कैसे जूट गया ये सच कैसे जूट गया बस मा बस कुछ आर न कहना बस मा बस कुछ आर न कहना मुश्किल होगा ये दुख सेहना भीक गए मेरे भी नैना भीक गए मेरे भी नैना माफ मुझे कर दे तू हसकर माफ मुझे कर दे तू हसकर मैं असवन में तूप गया मैं असवन में तूप गया में तूप खव। मैं बस्ता में तू हसकर दे तू हसकर मैं तूप रूए एंश यह ले, उन्हें बेचकर बीज लेया मंडी से नहीं लाजो नहीं, यह मुझ से नहीं होगा मैं अपने खेट के कारण तेरे कंगन बेचता हूँ यह पाप मुझ से नहीं होगा गंगन मेरी है, और मैं तेरी कोई नहीं मैं पराई हूँ अरे निर्दई, यह भेदभाव तेरे मनने कब से आ गया तेरा दिल तो इतना चोटा कभी नहीं था रे अरे बैमान, तू अपनी लाजो को अपने से अलग समझता है तू क्या सोचे बैठा था कि नहीं सिर्फ तेरी हजी मजा खेले खूदने लड़ाई जगर और खुशियों की साथी हूँ यह सोचे बैठाता तू यह है मेरे प्यार पर कि तू आज तक मुझे अपना नहीं समझ सका दूप बरना चाहिए मुझे कि मेरा सर्जू अकेले ही अपनी जिंदेगे के लड़ाई लड़ना चाहता है लाजो की तो उसे कोई ज़रूरत नहीं लाजो लड़ गई तेरी लाजो जा सर्जू मुझे भी तेरी कसम है अबसे तेरे साथ तेरी खुशिया कभी नहीं बाटूंगे कभी नहीं बाटूंगे लाजो लाजो मुझे माफ करदे लाजो मुझे माफ करदे अपने सर्जो को माफ करदे कर दो कर दो कर दो कि अधिक ने दिये हम पूछते हैं किस ने दिये बीज सर्जु को मा दुर्गा ने हाँ छोटे ठाकूर मा दुर्गा ने दिये हैं बीज सर्जु को उसने तुम्हारा हुकुम नहीं माना मेरी बात मानो ठाकूर तो आग लगवादो मा दुर्गा के घर में भी हाँ ठिकवादो उसकी मूर्थी को गाह से बाहर चलो अब गुसा थूग दो ठाकूर जो होना था तो हो गया वैसे इस साल ऐसी जोरदार फसल होगी अपने सर्जु के खेत में कि तुम्हारी आंखे ठंडी हो जाएंगी ठाकूर आंखें तो हम जरू ठंडी करेंगे सारे गाहँ वालों के सामने आज तुझे नंगा करी अरे हट नंगा कर जाके अपनी बेहन को कर दो! झाल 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 किण्छो फैस फॉफॉफ पुफ लुफॉफ! किण्छु फॉफॉफ पुफॉफ! किण्छुफ! हाँ! हॉः! फॊफुफ! आाँ! आाट! आाट! आ इए! चोड़ो मेरा हाथ चोड़ो इन हाथों से तुने मेरी मा का अपमान किया मेरे घर में आग लगाई थी आज लाजो को सब के सामने नंगा किया मैं तेरा ये पापी हाथ आज तोड़ आँ तुने मेरी और मेरी मा की संदगी को अपने पैरों तले रूंदा आए मेरी मैनत मेरी तकदीर को ठोका मारी है मैं तेरा ये पैर भी तोड़ता हूँ मेरी तोड़ता है तुम्हारे चीए अइसानों का यह इनाम लेकर आया हूं आज मैंने गाउं के इस कंच को हमेशा के लिए बेकार कर दिया है समालो इस जिन्दा लाश्प रंदीर बढ़े बढ़े क्या हो बढ़े रंदीर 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 तेरी कसम ब्रंदीर मैं सीरज को तिंदा नहीं चोड़ूगी प्रभाजी तुम्हों कोई भी काम ठीक से नहीं करते क्या हुआ प्रभाजी बगी का पया निकल गया आये मैं आपको घर तक छोड़ देता हूं नहीं उसकी कोई जुरूयत नहीं अभी ठीक हो जाएगा इसमें तकल्फ की क्या बात है आईए ना प्लीज तक्दीर ने आपके साथ बड़ा बेरहम मजा किया है प्रभाजी इस उमर में जिंदगी ने आपको एक ऐसे चौराहे पर लाकर खड़ा कर दिया है जहां सिवाय तनहाई और तड़क के और कुछ भी नहीं ये पहार जैसे जिंदगी आप अकेली नहीं कर सकेंगी आपको एक साथी एक हमसफर की जरुवत है जो आपको वो सारी खुशियां दे सकें जो तक्दीर ने आपसे छीन ली हैं अगर आपको इतराज ना हो तो मैं अभी आपका साथी हमसफर बनने के लिए तक्दीर प्रभा मैं अभी तुमसे बहुत प्यार करता हूं हाँ जलीर कुटे कमीने आगे अपने यौकात नर अज़ जाओ मेरे सामने से मुझे तुम जैसे हैवान की शक्टी से भी नज़त है एक दिन तुमने मेरी दक्दीर को ठपल मारा था और जो मुझे मारा है इसका भुगतान तुम्हें अभी और इसी वक्त गदा होगा हाँ कहाँ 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 झाल सो झाल कि जारि नहीं। कि इस खार्ड़ कि अधिंए कि अधिंए अ अ हुआ अ कि ज़न geliyor अ अ उर खिंए यूर अनर मेरे काविल दोस्ट जनाब सरकारी वकिल साहब ने मप्तूल शम्शेर सिंग के कतल का इल्दाम जो मेरे मुवक्ति सूरज सिंग वल ठाकुर भानु पिरताब सिंग पर लगाया है वो बिल्कुल बेबुनियाद है सूरज ने शम्शेर का कतल नहीं किया बलकि वो खुद अपनी मौत मारा गया इसे साबित करने के लिए मेरे पास दो गवा हैं मुल्जिम की मा श्रीमती अम्बा देवी और मुल्जिम की भावी श्रीमती प्रभा देवी यह अनर मैं अपनी पहली गवा श्रीमती अम्बा मैं जो कहूंगी सच कहूंगी सच के सिवा कुछ नहीं कहूंगी अमबा देवी पुलिस की रिपोर्ट के मुताबिक 11 जुलाई की सुबह सूरज सिंग ने शम्शेर सिंग का कतल किया और इस रिपोर्ट के मुताबिक आप भी वहां मौजूद थी अब आप अदालत को बताईए कि शम्शेर सिंग की मौत कैसे हुई सूरज ने शम्शेर सिंग का कतल नहीं किया इसने मेरे कहने पर उस नीच को ललका रहा और उसे मेरी बहु प्रभा की इज़त लोगने से रोका उस लड़ाई में शम्शेर सिंग अपनी मौत खुद मारा किया अब आप जा सकती है मिलोर्ट अब मैं श्रीमती प्रभादेवी का बयान अदालत में पेश करने की इजाज़त चाहता हूँ इजाज़त है मैं जो कहूंगे सच कहूंगे सच के इलावा कुछ नहीं कहूंगे प्रभादेवी श्रीमती अंबादेवी का बयान है कि उनके बेटे सूरज ने आपकी हिज़त बचाने के लिए शम्शेर सिंग को लल करा और उस लड़ाई में शम्शेर सिंग अपनी मौत खुद मारा गया अंबादेवी का बयान छूटा है आउडर आउडर तो फिर हकीकत क्या है हकीकत यह है जजज साहब कि जब मैं मंदिस से वापस लौट रही थी तो खानदा ने दुश्मनी का बद्ला लेने के लिए सूरज ने अचानत मुझ पर हमला किया यह तो मुझे मार ही डालता लेकिन ठाकु शमशेर सिंग जो वहां से गुजर रहे थे उन्होंने मेरी जान बचाने के लिए सूरज को रोकने की कोशिश की और आपने से बाहर सूरज ने बड़ी बेहांनी से ठाकु शमशेर सिंग को माठ डाला यह जूट है बाहू बापस ले अपना जूटा बयान जूटा बयान तो तुम ने दिया है अपने बेटे सूरज के जान बचाने के लिए मैंने जूटा बयान दिया अरे मुझे जूटा बयान देना होता तो उस दिन देती जब मेरा बड़ा बेटा राजा इसी अदालत में मुल्सिम के तरह पेश था अगर मैंने उस दिन जूट बोल दिया होता तो मेरा जवान बेटा भरी जवानी में न मारा जोता मेरा हरा-बhara घर बर्वास में होता यही मारना ही तो मुझे मारता है सुरज ने क्या वेगा है झेरा क्या तेरी हिजट को लुक में से बचाना है इसका चुरम है क्या तेरे लिए इसमें प्रैजान की भाज़ी लगा ति यहीँ आपराद है सुरजका सच बोल दे प्रभा, नहीं तो संसार में भावी देवर का रिष्टा हमेशा कि ये कलंकेद हो चाएगा अपने क्रोध और नफ्रत की आग में मेरी रही सही जिंदगी को मत प्रूव कह दे कि सूरज नितोश है मुझे जो कहना था, मैंने कह दिया जजज सहाब, मैंने जीवन में कभी जूट नहीं बोला आप गवा हैं, क्यूंकि इसी अदालत में आप ही जजज थे और अपने बड़े बेटे राजा के गुना किया एक मैं ही गवा थी और मैंने सच और म्याई की खातिर अपने दोशी बेटे को बली चरह दिया था लेकिन आज, आज मेरा ये बेटा निर्जोश है इसका अपराद अगर है तो बस इतना कि इसने अपनी मा जैसी भावी की इजजद को मिट्टी में मिलने से बचाय और अब वही भावी इसके प्राणों की प्यासी बन गई है अंबा देवी, अदालत आपके जजबात की खदर करती है लेकिन कानून को जजबात नहीं, शहादत चाहिए प्रभा देवी, जो इस हासे की शिकार हैं और इस मुकदमे में गवा भी हैं अदालत उनकी शहादत को नजर अंदाज नहीं कर सकती तो फिर शहादत की बिना पर आप अपना फैसला करते रही है जजब साहर मैं अपने बेटे की जान को अंधे कानून के अंधे तराजु में तुने तो मैं संसार की सबसे बड़ी अदालत के सामने फरियाद करूगƯ वो अदालत जहा जھूट और कपट के लिए कोई जगह नहीं वो अदालत जिसका अंधा नहीं वो अदालत जहां निर्टोश को सुबूता शहादत की कोई जरूरत नहीं अब उसी अदालत में मेरा और मेरे बेटे की तख्दीर का फैसला होगा मा, मैं तेरे दर्बार में न्याए मांग नाए हूँ एक दिन तेरी ही दी हुई शक्ती से मैंने अपरादी बेटे को तेरे चर्णों में बली चढ़ा गया था लेकिन आज, आज मेरा सूरज निर्दोश है, सर्जू निर्दोश है मा, दिनिया और उसका कानून मेरे निर्दोश बेटे को मुझसे चीन रहे और तुछ चुप चाप देख रही है, ये तेरा कैसा इंसाफ है? मुझे मेरा बेटा वापस चाहिए, मैं दुनिया की अदालत को नहीं मानती, मुझे तुछ से इंसाफ चाहिए, तुझे मेरा बेटा वापस करना होगा नहीं तो तेरी सौगन, मैं बिना अंजल लिये, मुझी प्यासी तेरे चर्णों में यही अपने प्रांड दे दूंग शावाज मेरी बेंच, शावाज तुने मेरे जलते जखमों पर संजीवनी लगा दी, मेरा रोम रोम जो सूरज के खून का ब्यासा था, तेरी जैजे कार करता है जो माई और पिता जी नहीं कर पाए, वो तुने कितनी असानी दगर दिया अब सूरज भासी के तक्ते पर अपना दम दोड़ेगा, और अमबा भूख और प्यास से तरप तरप कर मर जाएगी अब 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 जाएगी जाएगी अब जाएगी अब जाएगी अब जाएगी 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 झाल झाल चा-चा-चा? मा, मा, तुन्हा पूँ ये क्या हलत बना रखी है? अपना ये जान ले वरत तोड़े मा तोड़े तुझे मेरी कसम है, मा अपना ये वरत तोड़े अगर तुझे कुछ हो गया तो इस सारे संसार को आग लगा डालूँगा भूख डालूँगा सारी दुनिया को रवाने भरी हदालत में इतना बड़ा और काला जूट बोला वह तो चाहती है, मैं भासी पो लटक जाओं और तुझे दम तोड़े ठाकरों के जूट परेब और अत्याचारों का पद्ला इस तरह भूक और प्यास से तालब ताब कर बड़े मा तो फेवरत फिर देख, तेरा ये बेटा सूरज उन पापियों से किस तरह उनके अत्याचारों का पद्लीता है मा मा अपने ये, अपने ये जानने वह वह तोड़े मा तोड़े मेरा ये प्रत तभी ढूटेगा जब मात तुरबन्याय करेंगी हाद दूग मुना हाद करी के मुझे गंगचर पिलाएगा जा रपिस चलाजा सर्चू तुझे मेरी किसम सर्चू रपिस चला जा कर दो कर दो चाचा, चाचा, रुट जा चाचा, मज जा चाचा, दादी मर देगी, मज जा चाचा प्रभा देवी, मुर्णवी सिंह, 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 मुर्णवी सिंह रन्वीर सीभ नवाद यह च्छार मचा रखा है तुम लोगों ने यह शौर नहीं सताय होए गरीबों की आवाज है ठाकुर सहाब आपने गौंवालों पर जुल्म धाए हमने चुपचाप सेलिये अपनी सलामती चाहते हो तो चुपचाप वापस लोड़ जाओ हम वापस लोड़ देने के लिए नहीं है धागुरताब हम सच जूट का फैसा करने है धागुरताब हमें नहीं चाहिए हम अपनी जान दे देंगे मगर मां बार सुरज की जिनकी से आपको खिलवार नहीं करने देंगे प्रभाद देवी प्रभाद देवी जस्वीर सिंग जस्वीर सिंग रनवीर सिंग ख़बार कोई भी आगे बड़ा तो गोली होते भूं के रख दूगा प्रभाद देवी मुर्दाबाद रत्वीर सिंग मुर्दाबाद प्रचत तो इस भीर के साथ क्या कर रहा है बेता बेता मत को मुझे तुम मेरे चाचा मेरी दारी की जन की दुश्मनो प्रचत हाँ मैं सब कुछ जान गया हूँ तुम नाना जी और मामा जी के साथ मिलकर मेरे चाचा दाड़ी को मर्टालना चाती हो मैं तुम्हे असान नहीं करने दूगा रच्जर ये तुछी क्या हो गया है बेता गैरों के खाते तो अपनी मागा अपमान करता है और जो तुमने मेरी डेवी जैसी दाड़ी और देटा समान चाहिचा का अत्मान किया काला जूड मॉयकर मैंने कोई जूट नहीं बोला अगर तुमने जूट नहीं बोला तो इन सब लोगों के सामने अपने बेटे के सर पर हाथ रखकर कसम खाओ कि तुमने अदालत में सची कहा था खाओ सोगंद अपने बेटे की और कहो कि तुम सची हो और मां बन जूटी है हाँ खाओ कदम खाओ कदम बंद करो ये बकवास और दफा हो जाए अत्रत कि याद रख मां अगर जूटी कसम खाई तो चाचो और दाली तो मरंगे ही जाते तेरा ये बेटा भी अभी और इसी वक्त यहीं खड़े खड़े मर जाएगा में रजट नहीं बेटा फिक दे इसे तुझे मेरी कसम कियो मा काम क्यों रही है अई रजट बेटा फिक दे तेरा बेटा मर जाएगा जाचा भी कईसी का बेटा है का कसम मैं तेरी कसम नहीं खा सकती च्योंकि तुझोटी है कर बंद आगव का मीलिए इस चल मा, चल, मेरे साथ चल, चाचो दादी को बचा ले, चल मा, मेरे साथ चल चल बेटा, चल प्रभा, रोग जा प्रभा, फरना में तेरे बेटे को घोली मार दूगा नहीं रनवीर, अब मुझे कोई नहीं रोख सकता प्रमा, फभी, प्रादगर, आपको मुल्जम सूरज सिंग, वल्ड ठाकूर भानु परताप सिंग, यह दालत तो की दफा 302 के तहट मजरिम करार देती है नहीं, नहीं जैशाअग। मेरा देवन दोश है जाख्थजाभ। जोरद दोश है। जोरद दोश है। यह क्या रही है आप। हा जैशाभ, जोरद तो मेरा रखवाला है। दिए इस तक है कि दिए शल्ट में मेरी इघ्याइर भॉटी होती हिसुश्रक्रे अपनी द69 कि मैरी इज्ड तक मेरी इञ्ड लुठी गई होती है कि ते जोर्फ अपनी उपारा गया है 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 कि सूराच और मां अमा के दूब तो फिर आपने जूटा बियान देखर अधायरत को गुम्राइचों किया पती की मौत ने मुझे पागल कर दिया था जच सहाथ बदले और नफरत की आग में अपनी देवी जैसी साथ को अपने पती की हाथ प्यारन समझ कर उसके खुट की प्राश ही हो गए थी नफरत की आग में ये भूल गई थी कि अगर मैंने अपना पती खोया है तो मैंने अपना पेटा भी गवाया है तो ये भूल गई थी कि वो सिर्थ मेरी साथ ही नहीं मेरे पती की मा भी है नब्रत की आग में तब हुए मेरी स्मंसा को मेरे छोटे से बेटे ने ज़ट जोट के रख दिया आज जब मैंने अपने बेटे को मात के वों में चाहते देखा ता मुझे मालूम हुआ कि मेठे के बिना माँ के जीवन का कोई मोल नहीं कि मेठे के बिना मा मा नहीं हाद मया भागत अंबा मा से उतका दिर्दोश पेटा चीनने जा रही थी हिटकार है मुझ पर और मेरी दफरत पर मुझे माफ कर दो देवर जी तुमधे तुमारे से बड़ा आओ किया है तुमारी गुझे कार हूँ चाहिए चाहे पुझे सज़ा देदो लेकर मुझे माफ कर दो देवर झी alewife जजज आपके दो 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 कर दो कर दो कर दो अंबा तेरा जीवन इस धर्थी पर साथक हुआ आ, मुझ में समा जा कर दो कर दो कर दो झाल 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 झाल